आईपीएल फर्स्ट मैच जो खेला जाएगा गेटे और चेन्नई के बीच खेला जाएगा। कल शाम को खेला जाएगा साढ़े सात बजे। यहाँ पर इस मैच के खेलने का खास फ़ायदा आपको है, इसमें आप जितना इन्वेस्ट कर सकते हैं आपके लिए कम पड़ेगा, क्योंकि कंपनी इतना ऑफर दिया है कि आप इस ऑफर को फ़ायदा उठाना है। आपको किस तरह से टीम बनाना है, कौन सा प्लेयर को रखना है, कौन सा प्लेयर को ड्रॉप करना है, सारा बात इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन से चार विकेट, तीन विकेट कीपर इम्पोर्टेंट है। मैं इम्पोर्टेंट प्लेयर बना देता हूँ और टीम बनाकर बता देता हूँ। डेनवे कॉक जो कि ये चेन्नई की तरफ से काफ़ी स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है और ख़ास बात ये रखिए कि जब पहले बैटिंग करेगा चेन्नई तो तब इसे अपने टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन से दे सकते हैं। उसके बाद मेथब वर्ड जो कि दिल्ली की तरफ से काफ़ी सुपर स्टार बल्लेबाज है, काफ़ी अच्छे खासे बल्लेबाजी करता है। और डब्लू साहा ये भी काफ़ी शानदार बल्लेबाज है। यानी तीन विकेट कीपर सेक्शन से अच्छे प्लेयर है जिसे आप अपनी टीम में रख सकते हैं। अब बता देते हैं बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में देखा जाए तो बैट्समैन सेक्शन में कुछ एस दुबे तो नहीं खेलेगा, शिवम दुबे, शुभमन गिल, क्योंकि रिसेंट का फॉर्म शुभमन गिल को काफ़ी शानदार है। उसके बाद है डेमी मिलर। डेमी मिलर का फॉर्म इस ग्राउंड पर काफ़ी ज़बरदस्त है, अच्छे खासे है। एक बात याद रखिए, जब दिल्ली जब जीटी बैटिंग करता है, यानी दो मैच खेले हैं उस ग्राउंड पर, दोनों का दोनों जीत गया है। इस कंडीशन में चेन्नई से काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जीटी। उस कंडीशन में देखा जाए तो दोनों का टीम का बल्लेबाज काफ़ी शानदार है और बॉलर काफ़ी शानदार है, कोई टीम कमज़ोर नहीं है। यहाँ पर चेन्नई तरफ से ऋतुराज गावस्कर भी अच्छे खासे बल्लेबाजी करेगा और के वाल्सन काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है बैटिंग सेक्शन में। अब मैं आपको सबसे पहले अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूं, तब जाकर मैं आपको टीम बनाकर बताऊंगा। देखिए रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा के बगल से आप बेन स्टोक्स को ले सकते हैं, क्योंकि आपके लिए डिफेंसल पिक रहेगा बेन स्टोक्स। हार्दिक पांड्या, मोइन अली, मोइन अली के रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन पेसर को ज़्यादा सपोर्ट करता है। अगर मोइन अली को आप नहीं लेना चाहते हैं, मोइन अली को लेने के खास फायदा है कि जब दो से तीन नंबर में ये बैटिंग करने का चांस मिल जाते हैं और बल्लेबाजी काफ़ी शानदार पारी करता है और काफ़ी अच्छे खासे बल्लेबाजी करता है, इसलिए मैं ऑलराउंडर सेक्शन से दे रखे हैं। यहाँ पर देखा जाए राशिद खान एंजब, ये हाल का रिसेंट में अच्छे खासे परफॉर्म करता है, जबकि चेन्नई का अगेंस्ट नहीं खेला है मैच, लेकिन दूसरे टीम का अगेंस्ट इस ग्राउंड पर अच्छे खासे परफॉर्म किया है। अगर ये खेलेगा तो आप अपने टीम में रख सकते हैं, अगर ये तो खेलेगा नहीं, जब टॉस होने के बाद मौका मिले तो उसे रख सकते हैं। अब मैं राशिद खान, दीपक एम समी, एम समी राशिद खान को, उसके बाद मैं दो बॉलर या, या दीपक चार को ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर खास करके पेसर को बॉलिंग करता है और के वाल्सन को मैं तीन लिए हैं और मैं विकेट कीपर सेक्शन से तीन लिया हूँ, दो लिया हूँ। मैंने सात चार का कॉम्बिनेशन इसलिए बनाया है क्योंकि दोनों का टीम जीटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद अब आ जाता है कैप्टन और वाइस कैप्टन। देखिए मैं आपको चार कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के बारे में दूंगा। ये चार कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी काफ़ी शानदार है। सबसे पहला कैप्टन है डेवी मेनर, क्योंकि ये रिक्सी कैप्टन होगा, इसे बल्लेबाजी करने का मौका मिले तो अच्छे खासा बल्लेबाजी करेगा। अगर सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन तो शुभमन गिल है, क्योंकि रिसेंट का फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है। जब शुभमन गिल बैटिंग करने लगता है तो आउट होने का नाम नहीं लगता है। मैं थोड़ा रिक्सेबल टीम देता हूं और मैं रिक्सेबल बैटिंग करता हूं। बेन स्टोक्स को वाइस कैप्टन मैं दिया हूं। आप चाहे सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। देखिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।